आपने कई तरह के बैंकों का नाम सुना होगा, लेकिन हम आपको आज Covid Care Bank के बारे में बताने वाले हैं। नमस्कार, मैं हूं गजोम अरुणाचल इंडिया से। क्या आपको पता है कोविड नाइन्टीन का भी BANK है? जी हाँ, कोविड नाइन्टीन का भी BANK है, लेकिन ये BANK कहाँ है, किस तरह से काम करता है और किस लक्ष्य के साथ इसका निर्माण हुआ है, इसे जानने के लिए आप इस Video को अंत तक देखिएगा। और अगर Video पसंद करते हैं तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और सब्सक्रिप्शन के बाद बेल आइकन को दबाना मत भूलेगा ताकि मेरी हर Video आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। दोस्तों, इस महामारी के दौरान हमारी मुलाकात कई तरह के लोगों से हुई है, वर्चुअली भी और पर्सनली भी। कई लोग निस्वार्थ भाव से इस समाज की सेवा कर रहे हैं, मरीज की सेवा कर रहे हैं। वहीं कई लोग इस महामारी से ही करोड़पति बनने के ख्वाब भी देख रहे हैं। कुछ लोग इस महामारी से मर रहे हैं, कुछ सरकार को कोस रहे हैं, कुछ अधिकारियों को कोस रहे हैं, कुछ गालियां दे रहे हैं। अब सरकार और इसके अधिकारी करे भी तो क्या करें? अगर ना करें तो महामारी से लोग मर रहे हैं, अगर करें तो पब्लिक इसे कोस रहे हैं। खैर, हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी आपदा से अवसर लाने की बात करते हैं, लेकिन इस बात को कुछ लोगों ने इतनी गंभीरता से सच में ले ली कि उन्होंने आपदा को सच में अवसर में बदल दिया। सारे निगेटिविटी को समेटकर उन्होंने एक ऐसी पॉजिटिव चीज क्रिएट की है जिससे हमें इस तरह का भरोसा हो गया है कि सच में हर निगेटिविटी से पॉजिटिव चीज आ सकती है। एक शख्स ने एक ऐसा ही उदाहरण हमें दिया है। मैं बात कर रहा हूं Arunachal Pradesh की East Siang की। यहाँ क्या हुआ हम आपको आगे Video में बता रहे हैं। दरअसल उनके उदाहरण से हम सभी प्रेरित हो सकते हैं और सच में जैसे कि मैंने कहा, हम ऐसा मान सकते हैं कि there is nothing called impossible. Her negative चीज से हम पॉजिटिव चीज ला ही सकते हैं। हम सबको पता है इस महामारी के दौरान हम में से कईयों ने लाठियों की सेवा ली और कईयों ने पेनल्टी देकर समाज की सेवा की। अब लाठी खाने वाले लोग, लाठी से सॉरी लाठी से सेवा करवाने वाले लोग वे घर जाकर बैठ गए और शायद सुधर भी गए होंगे, लेकिन जिन्होंने समाज को पेनल्टी देकर समाज की सेवा की थी उनकी सेवा व्यर्थ नहीं गई है, या यूं कहिए इन अदर वर्ड उनकी सेवा को व्यर्थ जाने नहीं दिया गया है। एक बहुत ही अच्छा एक योजना बनाकर इसका इस्तेमाल किया गया है। East Siang की डिप्टी कमिश्नर ने East Siang में पेनल्टी कलेक्ट किए गए, खास करके मास्क नहीं पहनने पर या फिर SOP के उल्लंघन करने पर जो पेनल्टी कलेक्ट की गई थी, उस पेनल्टी को जमा कर करीब करीब जो 3,24,000 की राशि थी उसे लेकर एक Covid Care Bank बनाया गया है। जाहिर सी बात है, इस क्रिएटिव इंसान के बारे तो आप जानना ही चाहेंगे जो खास करके नहीं जानती। ये एक महिला आईएएस ऑफिसर हैं जो Arunachal Pradesh के East Siang जिले की डिप्टी कमिश्नर हैं। ये सहारनपुर से हैं and very down to earth lady. मैं भी पर्सनली उनसे कई बार मेरी मुलाकात भी हुई है।
तो बात दरअसल यही हुई थी कि East Siang के सर्कल ऑफिसर्स ने, करीब करीब आठ सर्कल ऑफिसर्स ने उन्हें ये रिपोर्ट किया था कि यहाँ जिस तरह के नॉर्थ ईस्ट इंडिया में और देश के हमारे भारत के कई हिस्सों में जिस तरह की इक्विपमेंट की कमी है, वही कमी उनके सर्कल में भी दिखाई दे रही है। तो डीसी साहिबा के दिमाग में ये बात खटकी और उन्होंने एक Covid Care Bank का निर्माण किया, जिससे संक्रमित लोगों को, होम आइसोलेटेड लोगों को खास करके बहुत अच्छी सेवा मिल रही है। यानी इससे आपको मतलब दवाइयाँ तो नहीं मिलेंगी और संक्रमण आपको हो गया तो आपको यहाँ से पैसा मिलेगा, ऐसा नहीं है। आपको यहाँ पर Oximeter और thermometer, जो खास करके जो मॉनिटरिंग के लिए रिकवरी के दौरान खास करके मॉनिटरिंग के लिए जिस तरह की चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, Oximeter, thermometer, ये सारी चीज़ें मुहैया करवाई जा रही है और ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। ये दस दिन तक कम से कम आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप जब तक ठीक नहीं हो जाते और जब तक इसकी ज़रूरत किसी और जगह नहीं हो जाती, आप इसका इस्तेमाल मेरे ख्याल से आराम से कर सकते हैं। तो इससे संक्रमण तो कम नहीं होगा, कोविड नाइन्टीन के केसेस शायद कम नहीं होंगे, लेकिन मरीजों को जिस तरह की सेवा मिलनी चाहिए थी, जिस तरह की सुविधा उन्हें मिलनी चाहिए, ये उनके लिए बहुत फायदेमंद चीज़ है और इसकी सराहना तो होनी ही चाहिए। दरअसल मैं इसी की बात कर रहा था, यही है जो आपदा से अवसर वाली बात है, इसे डिप्टी कमिश्नर साहिबा ने सिद्ध करके दिखाया है। भाई जैसे कि मैं कह रहा हूं, जिस तरह की डेडिकेशन और जिस तरह की creativity का लेवल मैडम ने दिखाया है, मैडम Dr Kinny Singh ने दिखाया है, उसकी सराहना तो होनी चाहिए। भाई अंत में मैं तो यही कहूंगा, वैसे होता तो सबके पास है, लेकिन दिमाग वही जो समय में काम आए। आज के लिए इतना ही, जय हिंद।